वर्धा जिला यह गांधी जिले के नाम से पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। उसी के साथ यहाँ पूरे जिले में शराब बेचना भी प्रतिबंधित है, लेकिन देखा जाए तो बड़े पैमाने पर जिले और तालुका में अवैध रूप से शराब बिक्री होती है। यही हाल कारंजा तालुका का है। यहाँ आए दिन खुलेआम नजर डालो उधर शराब बिक्री होती है, लेकिन इस अवैध शराब बिक्री पर कारंजा थानेदार दारा सिंह राजपूत मेहरबान क्यों, ऐसा सवाल उठ रहा है। आए दिन अखबारों में इस विषय की खबरें आती रहती है, लेकिन किसी भी प्रकार की प्रतिबंधात्मक कार्रवाई नहीं की जाती। कारंजा शहर आजू बाजू के परिसर में होटलों से लेकर मेन रोड और बस्ती में खुलेआम अवैध रूप से देसी विदेशी शराब बेची जाती है, लेकिन यह भी आम हो गया है, इस पर कोई अंकुश नहीं है, जिसका जीता जागता उदाहरण यह भंगार में जमा हो रही खाली बोतलें है। पोला होने के कारण जुए खाने और शराब के अड्डे जोरों पर है। नागरिकों में चर्चा भी है कि आखिर पुलिस प्रशासन इस पर क्यों अनदेखा करता है। चर्चा यह भी है कि कोई पुलिस स्टाफ कार्रवाई करने पर उसी को ही डांट फटकार मिलती है। ऐसे में बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधी, यह भी सवाल है। इस पर जिला पुलिस अधीक्षक इन्होंने ध्यान देने की चर्चा नागरिक कर रहे हैं। इन दिनों यह भी देखने को मिलता है कि सबसे कम दिन और कम लागत में कारंजा तालुका में कोई व्यवसाय हो तो वह है शराब बिक्री का, जिसे बिना किसी रोक टोक से चलाया जाता है। वर्धा जिले में पाबंदी के बाद भी 24/7 देसी विदेशी शराब मुहैया कराई जाती है। सप्लायर शान से आकर शराब डालकर चले जाते हैं। थानेदार दारा सिंह राजपूत ने चाहा तो अवैध रूप से चलाए जाने वाले जुए खाने, शराब खाने एक पल में बंद हो सकते हैं। क्या वह यह हिम्मत जुटा पाएंगे? BCN NEWS के लिए कारंजा घाड़गे से रुपेश मस्के की रिपोर्ट।